नमस्कार, झारखंड के संध्या समाचार में आप सभी का स्वागत है। चलिए जानते हैं आज की दिन भर की मुख्य बड़ी खबरों को। पहली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में आज कोरोना से 62 मौतें, 2925 नए मामले। झारखंड में पिछले 24 घंटे में 54,338 लोगों की कोरोना जांच हुई है, जिसमें 2925 संक्रमित पाए गए हैं। इस तरह प्रत्येक 100 सैंपल की जांच में 5.38 सैंपल संक्रमित मिले हैं। राज्य में 2 दिन से नए संक्रमित में आंशिक वृद्धि दर्ज की गई है। राहत की बात यह है कि राज्य में 24 घंटे के भीतर 4859 मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं 62 मरीजों की इलाज के क्रम में मौत हो गई है। रांची की बात करें तो यहाँ 289 नए मरीज मिले हैं, जबकि 330 स्वस्थ हुए हैं। यहाँ 20 मरीजों के इलाज के क्रम में मौत हो गई है। नए संक्रमितों की बात करें तो बोकारो में 198, चतरा में 48, देवघर से 37, धनबाद से 241, दुमका में 9, पूर्व सिंहभूम में 784, गढ़वा में 61, गिरिडीह से 58, गोड्डा में 33, गुमला में 94, हजारीबाग में 170, जामताड़ा में 29, खुट्टी से 71, कोडरमा में 96, लातेहार से 78, लोहरदगा से 71, पाकुड़ में 7, पलामू में 102, रामगढ़ में 104, रांची में 289, साहिबगंज में 37, सरायकेला में 44, सिमडेगा में 70, पश्चिम सिंहभूम में 194 नए संक्रमितों की पहचान हुई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो 10वीं बार बढ़ी पेट्रोल और डीजल की कीमत। तेल कंपनियों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय तेल कीमतों में वृद्धि होने के बाद पेट्रोल और डीजल की कीमत बढ़ा दी गई है। राज्य के स्वामित्व वाले ईंधन खुदरा विक्रेताओं की मूल्य अधिसूचना के अनुसार पेट्रोल की कीमत में 27 पैसे प्रति लीटर और डीजल में 29 पैसे प्रति लीटर की वृद्धि की गई है। यह बढ़ोतरी इस महीने 10वीं बार की गई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो लॉकडाउन में सुबह की सैर पड़ी महंगी, 5 दर्जन से अधिक मॉर्निंग वॉकर्स किए गए गिरफ्तार। झारखंड के जमशेदपुर में मॉर्निंग वॉकर्स पर सुबह सुबह पुलिस का डंडा चला। शहर में कोरोना संक्रमण रोकने के लिए आंशिक लॉकडाउन लगा है, जिसमें पुलिस प्रशासन लोगों को बेवजह सड़क पर निकलने से मना कर रही है। इसी कड़ी में बुधवार को सड़क पर टहल रहे करीब 60 मॉर्निंग वॉकर्स को पकड़ा और उन्हें कोरोना जांच कराने के बाद जो है बॉन्ड भरकर छोड़ा गया है। पुलिस ने शहर के अलग अलग हिस्सों में अभियान चलाया और पकड़े गए महिला पुलिस को कैंप ले जाया गया और शहर के जो है सिंदगोड़ा, सोनारी, कदमा, बिष्टुपुर, साक्षी, जुबली पार्क से पकड़े गए लोग को जो है कैंप जेल ले जाया गया। वहां सबों की कोरोना जांच कराई गई। जांच में जो है जमानतीय धारा होने की वजह से सबों को जो है कागजी खानापूरी के बाद छोड़ दिया गया है। साथ ही हिदायत दी गई है कि जो है आइंदा लॉकडाउन के गाइडलाइन का उल्लंघन किए तो जो है खैर नहीं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो चतरा में अवैध नशे के कारोबार के खिलाफ कार्रवाई, विभिन्न ब्रांड के 1584 बोतल विदेशी शराब जब्त, एक तस्कर गिरफ्तार। पुलिस ने मंगलवार रात अंतर्राष्ट्रीय शराब माफिया गैंग के विरुद्ध बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने 144 पेटी बंद विभिन्न ब्रांड के 1584 बोतल विदेशी शराब जब्त किया है। शराब के साथ एक तस्कर को भी गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तस्कर सुभाष कुमार पटना जिले के शाहपुर थाना क्षेत्र के मुबारकपुर गांव का रहने वाला है। बुधवार को यह जानकारी SDPO Avinash Kumar ने दी है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो टीकाकरण के 20 दिन में इन 10 लक्षणों पर करे गौर। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने टीका लगवाने वाले लाभार्थियों के लिए सलाह जारी की है ताकि लोग किसी भी जो है कोविड-19 वैक्सीन लगाने के बाद 20 दिन के भीतर होने वाले 10 लक्षणों पर ध्यान दें और तुरंत जो है संबंधित डॉक्टर से संपर्क करें। ये लक्षण आने पर जहां से टीका लिया गया है वहां से संपर्क किया जा सकता है। मंत्रालय ने कहा है कि लोगों में टीकाकरण को लेकर भय को भी दूर किया जाना चाहिए। अगर टीका लेने के बाद आप में ये 10 लक्षण दिखाई देते हैं तो इन्हें जो है नजरअंदाज न करें। सांस का फूलना, सीने में दर्द होना, अंगों में सूजन होना, इंजेक्शन वाली जगह पर लाल धब्बे या जो है त्वचा में नीले काले धब्बा होना, लगातार पेट दर्द होना, दौरा पड़ना, लगातार सीने में दर्द होना, शरीर के किसी अंग में जो है कमजोरी आना, बिना किसी कारण के जो है उल्टी आते रहना और आंखों में दर्द या दो दो बार चित्र बनना। ऐसी स्थिति होने पर आप जहां से टीका लिए हैं वहां तुरंत आप संपर्क कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो ई पास के चक्कर में किसान परेशान, खेतों में छोड़ रहे हैं सब्जियां, लागत भी नहीं मिल पा रही है। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह लागू होने के बाद किसान परेशान हैं। बगैर ई पास के लोग घरों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। सबसे ज्यादा परेशानी किसानों को हो रही है। सीधे सरल किसान ई पास से बहुत दूर हैं। किसान खेतों में लगी सब्जियों को दूर जिलों में बेचा करते थे, लेकिन ई पास का सिस्टम लागू होने के बाद अब वे जो है कहीं नहीं जा रहे हैं। अधिकांश किसानों की सब्जी उनके खेतों में ही खराब हो जा रही है। कुछ किसान ग्रामीण बाजारों में सब्जियां बेच रहे हैं, वो भी औने पौने दाम में। अगली बड़ी खबर की बात करें तो जेएमएम अध्यक्ष शिबू के सहयोगी पूर्व अध्यक्ष हारू का निधन, मुख्यमंत्री hemant soren ने जताया शोक। चंदन कियारी के पूर्व विधायक व झामुमो नेता हारू रजवार का बुधवार तड़के 4 बजे धनबाद के असरफी अस्पताल में निधन हो गया है। तबीयत खराब होने के बाद 17 मई की रात्रि में उन्हें जो अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बोकारो जिले के चंदन कियारी विधानसभा क्षेत्र के 3 बार के विधायक रहे हारू अपने जो है पीछे भरा पूरा परिवार छोड़ गए हैं। पूर्व विधायक के निधन से पूरे जो है चंदन कियारी में शोक व्याप्त है। मुख्यमंत्री hemant soren ने भी ट्वीट कर रजवार को जो है अभिभावक बताते हुए शोक जताया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पीजी सेमेस्टर 4 की ऑनलाइन क्लास गर्मी की छुट्टी में भी चलेगी। रांची विश्वविद्यालय मुख्यालय प्रभारी कुलपति डॉक्टर कामिनी कुमार ने सभी कॉलेजों के प्राचार्यों के साथ बैठक की। इसमें अहम मुद्दों पर चर्चा की गई है। निर्णय लिया गया है कि गर्मी की छुट्टी होगी, लेकिन इस दौरान पीजी सेमेस्टर 4 की ऑनलाइन क्लास चलती रहेगी। इसके अलावा सभी प्राचार्यों से अनुबंध और जो है गेस्ट फैकल्टी का बिल प्रत्येक महीने सर्टिफाई कर भेजने का निर्देश दिया गया है। रांची विश्वविद्यालय में 19 मई से 20 जून तक समर वेकेशन है। बैठक में निर्णय लिया गया है कि सेमेस्टर 4 के विद्यार्थियों की ऑनलाइन क्लास चलती रहेगी। इसको लेकर सभी प्राचार्यों को निर्देश दिया गया है। इसमें किसी तरह की कोताही नहीं होगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो ब्लैक फंगस के 2 नए मरीज मिले। जमशेदपुर में ब्लैक फंगस के 2 मरीज मिले हैं, जबकि इसी बीमारी से एक अन्य मरीज की मौत हो गई है। जमशेदपुर में अब तक इस संक्रमण के 3 मरीज मिल चुके हैं। मरीजों के नमूनों को जांच के लिए भेज दिया गया है। इसी बीच जो है ब्लैक फंगस से आदित्यपुर के एक युवक की मौत हो गई है। यह जो है कोल्हान में पहली मौत है। इसकी पुष्टि मृतक के मामा ने की है। आरोप है कि दवा नहीं मिलने से इस मरीज की मौत हुई है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो खूंटी गुमला सीमा पर पुलिस नक्सलियों में मुठभेड़, कई राउंड चली गोलियां। खूंटी व गुमला सीमा के सीमावर्ती गांव डिग्री के जंगल क्षेत्र में मंगलवार की शाम पुलिस व पीएलएफआई उग्रवादियों के बीच मुठभेड़ हुई है।
पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार जंगल में नक्सली संगठन PLFI के एक दस्ते के साथ मुठभेड़ हुई है और मुठभेड़ के बाद पुलिस ने उग्रवादी दस्ते के एक सदस्य को गिरफ्तार किया है। वहीं मुठभेड़ स्थल से पुलिस ने 2 कट्टा, 2 गोली, एक फायर किया हुआ खोखा, 3 मोबाइल, 5 बाइक और जो है 2 पीठू बैग बरामद किया है। मुठभेड़ में उग्रवादी दस्ते की ओर से 15 से 20 चक्र और पुलिस की ओर से 15 राउंड फायरिंग किया गया है। मुठभेड़ में किसी उग्रवादी के मारे जाने की सूचना नहीं है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो अच्छी खबर, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट को लागू करने में झारखंड नंबर 1, राजस्थान और गुजरात को पछाड़ा। कोरोना काल में मायूसी के बीच झारखंड के लिए एक सुखद खबर है। केंद्रीय जो है आवासन एवं शहरी विकास मंत्रालय द्वारा देश भर के स्मार्ट सिटी की रैंकिंग जारी की गई। इसमें जो है झारखंड नंबर 1 बना है। पिछली बार राज्य की रैंकिंग में गुजरात नंबर 1 था, लेकिन ताजा रैंकिंग में 100 में से 59.58 मार्क्स के साथ झारखंड पहले स्थान पर, राजस्थान दूसरे, आंध्र प्रदेश तीसरे और जो है उत्तराखंड चौथे, गुजरात पांचवें स्थान पर है। वहीं देश भर के 100 स्मार्ट शहरों की रैंकिंग में रांची 12वें स्थान पर है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना से निपटने में धान की कमी नहीं, डॉक्टर उरांव। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष सह राज्य के वित्त व खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए राज्य सरकार किसी भी तरह से धान की कमी नहीं होने देगी। केंद्र सरकार से अपेक्षित सहयोग नहीं मिलने के बावजूद अपने जो है संसाधनों के माध्यम से स्थिति को नियंत्रित करने के प्रयास में जुटी है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रांची स्थित कांग्रेस भवन में राहत व निगरानी समिति के कंट्रोल रूम में करीब 2 घंटे तक कार्यों की समीक्षा करने के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा है कि कोरोना संक्रमण के दूसरी लहर पर प्रभावी तरीके से नियंत्रण के साथ ही राज्य सरकार तीसरी वेव से उत्पन्न होने की स्थिति से भी निपटने के लिए आवश्यक तैयारी में जुटी है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।